हेलो गाइस, मैंने आपको नेक्स्ट टॉपिक, पहले टॉपिक क्या कराया था, टाइप्स ऑफ रेशियो। अब मैं आपको नेक्स्ट टॉपिक कराने वाली हूँ, प्रपोर्शन क्या होता है या प्रपोजनल क्या होता है। ठीक है, तो meaning of proportion, if two ratios are equal then we say that the two ratios are in proportions. मतलब हमारे जब दो रेशियोज़ इक्वल हो आपस में तो हम उन, उन रेशियोज़ को क्या कहेंगे, ये प्रपोर्शन में है। In other word the four quantity A B C D are said to be in proportion if A ratio B equals to C ratio D. हमारा जब ये चार क्वांटिटी प्रपोर्शन में कहलाती है तो हमारा क्या होगा, जो हमारा ए रेशियो बी है वो equals to C ratio D होगा। तो हमारा जो ए है उसको हम फर्स्ट प्रपोर्शन कहते हैं, बी है उसको हम सेकंड प्रपोर्शन कहते हैं, सी है हमारा थर्ड प्रपोर्शन कहते हैं एंड डी हम फोर्थ प्रपोर्शन कहते हैं। और जो हमारा ए एंड डी है उसको हम एक्सट्रीम कहते हैं और जो हमारा बी एंड सी है उसको हम मिडल टर्म कहते हैं। और प्रपोर्शन का साइन क्या होता है, ए रेशियो बी और ये चार dotted proportion C ratio D. ठीक है, ये ध्यान रखना है कि प्रपोर्शन का साइन क्या होता है। ठीक है, अब हमारा नेक्स्ट क्या है, अभी मैंने आपको बताया कि जो हमारा ए एंड डी है उसको हम एक्सट्रीम कहते हैं और जो हमारा बी एंड सी है उसको हम मिडल टर्म कहते हैं। अब हम प्रॉपर्टी करेंगे नेक्स्ट की टॉप प्रॉपर्टी क्या है, if two, if four quantities A B C D in proportion, जब हमारा A B C D proportion में होती है तो हमारा क्या होता है, A ratio, A ratio B equals to C ratio D. ठीक है, तो हम इसको कंजर्व करके लिख सकते हैं ऐसे ए इंटू में D equals to C into में बी। ठीक है, अब हम नेक्स्ट कौन सी प्रॉपर्टी पढ़ेंगे, कंटिन्यू प्रॉपर्टी। इसमें तीन क्वांटिटी हमें गिवन होती है तो हम इसमें क्या से बोलेंगे कि हमारा कंटिन्यू प्रोपोर्शन है A ratio B equals proportion to B ratio C. ठीक है, तो हमारा क्या होगा, ये मल्टीप्लाई आपस में होता है तो बी का स्क्वायर ए सी, ये हमारा एक फॉर्मूला हो गया कंटिन्यू प्रोपोर्शन का। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल हमारा क्वेश्चन गिवन है, कौन क्या गिवन है, वन टू एंड फोर। ठीक है, हमारा ए वन है, बी हमारा टू है एंड सी हमारा फोर है। तो हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करके देखते हैं। ठीक है, इसी फॉर्मूले पे लगा के। तो हमारा ए क्या है, वन इंटू में सी हमारा क्या है, फोर इक्वल्स टू हमारा बी का स्क्वायर, टू का स्क्वायर क्या होगा, फोर होगा। ठीक है, तो ये हमारा फोर इक्वल्स टू फोर। ठीक है, ये इक्वल हो गया, हैंस प्रूफ। ठीक है, ये फॉर्मूला लगेगा। अब बेसिक रूल्स क्या है प्रपोर्शन के, इन्वर्टेंडो, अल्टर, अल्टरनेंडो और कंपोडेंडो और डिविडेंडो एंड कंपोडेंडो और डिविडेंडो, हम इनको एक एक करके एक्सप्लेन करते हैं।
इन इंटोटेंडो में क्या होता है, जो हमारा A ratio B equals to C ratio D होता है, ये प्रपोर्शन कहलाता है। तो हम इसमें क्या करते हैं कि इन इन रेशियोज़ को आपस में ही एक्सचेंज कर सकते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, इंटर इन्वर्टेंडो, ठीक है। और अल्टरटेंडो माने क्या होता है, इसमें हम क्या करते हैं, जो हमारे एंटीसीडेंट होते हैं उसको आपस में चेंज कर सकते हैं, जैसे A ratio C and B ratio D. और कंपोडेंडो में क्या होता है, A ratio B and equals to C ratio D, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, ए प्लस में बी का ratio B and C plus में डी का रेशियो डी, तो हम इसको इस टाइप से लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल क्वेश्चन गिवन है हमारा, ए, ए हमारा टू है, बी हमारा फोर है एंड सी हमारा एट है एंड डी हमारा सिक्सटीन है। तो हम इस क्वेश्चन में इसको पुट करेंगे तो हमारा इक्वल होगा, तो ये कंपोडेंडो प्रॉपर्टीज़ होगी प्रपोर्शन की, ठीक है। अब नेक्स्ट है हमारा डिविडेंडो। डिविडेंडो में क्या होता है, A ratio B equals to C ratio D, ठीक है। इसमें क्या होता है हमारा, जैसे हमने कंपोडेंडो में प्लस लगा दिया था, वैसे यहाँ पर साइन चेंज हो जाएंगे बस, और उसी यही सेम प्रॉपर्टी लगेगी, ठीक है। Example four ratio two equals to sixteen ratio eight, तो ए माइनस बी का ये जो फॉर्मूला लगेगा ये लगाओ, two by eight, eight by two, two by two by two, eight by two, ये तो वन आएंगे answer, answer is one. Componendo and dividendo, componendo और डिविडेंडो में क्या होता है, A plus B A minus B equals to C plus D C minus D, ठीक है। ये हमारा कंपोडेंडो और डिविडेंडो में ये फॉर्मूले याद रखना, ये फॉर्मूले ही लगेंगे तभी सॉल्व होंगे, ठीक है। अब हमारी एक इम्पॉर्टेंट थ्योरम है कि हमारा जब A upon B equals to C upon D equals to E upon F होगा, तो then हम क्या बोलेंगे, जो हमारा A plus C plus E equals to B plus D plus F वो इक्वल्स टू है ए अपॉन बी का, और A plus C plus E upon B B plus D plus F हमारा सी अपॉन डी का, और A plus C plus E और B plus D plus F हमारा सी अपॉन डी के इक्वल होगा। ये हमारी एक इम्पॉर्टेंट थ्योरम है, ये ध्यान रखना, ठीक है। आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। Thank you, bye.